हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
जामिया में गोली चलने की आज जो घटना हुई उस पर आम आदमी पार्टी के सांसद Sanjay Singh हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। सर, आज ये जो घटना हुई है इसको लेकर काफी संगीन आप लोग आरोप लगा रहे हैं।
देखिए, ये आरोप इसलिए लगा रहे हैं कि Amit Shah जी जो गृह मंत्री हैं देश के, वो गहरी साजिश रच रहे हैं दिल्ली का माहौल बिगाड़ने के लिए। और ये मेरा सीधा आरोप है। पहले अपने नेताओं से भड़काऊ बयान दिलवाया, उसमें सफल नहीं हुए। फिर केजरीवाल को आतंकवादी कहलवाया, उसमें सफल नहीं हुए। फिर दिल्ली के अंदर नेता खोजे, कौन लड़ सकता है केजरीवाल से, उसमें सफल नहीं हुए। बिजली, पानी, चिकित्सा, शिक्षा पे इनके पास कोई मुद्दा है नहीं। तो मुद्दा विहीन, नेता विहीन, हताश भारतीय जनता पार्टी हार के डर से अब दिल्ली का चुनाव टलवाना चाहती है। और दिल्ली का चुनाव टलवाने के लिए ये दंगे फसाद इस तरह की एक रणनीति बना रहे हैं, साजिश रच रहे हैं। बताइए आप, इतने पुलिस वाले वहां मौजूद थे, एक अपराधी पे कार्रवाई नहीं कर पाए, हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे। तो मेरा तो सीधा आरोप है, दिल्ली पुलिस ने अपने हाथ खुद से नहीं बांधे, उनके हाथ गृह मंत्री Amit Shah ने बांधे हैं, जो हिंदुस्तान की आजादी के बाद का सबसे नाकारा गृह मंत्री है। मैं तो कहना चाहूंगा, दिल्ली के अंदर 24 घंटे में 9 हत्याएं हो जाती हैं, वकीलों पे गोलियां चल जाती हैं, छात्रों पे लाठियां चल जाती हैं, 220 राउंड फायर दिल्ली की सड़कों पे एक महीने में होता है, गैंग वॉर दिल्ली की सड़कों पे होता है। तो ऐसा व्यक्ति अगर देश का गृह मंत्री है जिसको देश की राजधानी की कानून व्यवस्था से कोई लेना देना नहीं है, कैसे दिल्ली ठीक रहेगी? क्या छवि बन रही है आज हिंदुस्तान की दुनिया में? कौन से देश हैं हम? हम अपराध हिंसा वाले देश हैं। अरे आज तो बापू की, बापू का बलिदान दिवस है, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का बलिदान दिवस है। हम अहिंसावादी देश हैं और इस देश के अंदर खुलेआम गोली चल रही है देश की राजधानी में। तो ये एक बड़ी साजिश का हिस्सा है जो गृह मंत्री Amit Shah रच रहे हैं।
आम आदमी आम आदमी पार्टी इस्तीफे तक की मांग कर रही है।
निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति को अपने पद पर बने रहने का हक नहीं है, ऐसे नाकारा गृह मंत्री को अपने पद पर रहने का अधिकार नहीं है।
चुनाव में अब कुछ ही समय शेष है सर, और ऐसे अगर इस तरह से हालात बने रहे तो लगता है चुनाव हो पाएंगे।
नहीं नहीं, ये तो चुनाव आयोग को तय करना है कि क्या ऐसे तत्वों के सामने चुनाव आयोग घुटने टेक देगा या फिर इनके खिलाफ सख्ती से कार्रवाई करेगा।
जाहिर तौर पर एक बड़ा आरोप जो आम आदमी पार्टी की ओर से लगाया गया इस पूरे मामले पर, साफ तौर पर कहना है कि दिल्ली की कानून व्यवस्था चूंकि गृह मंत्रालय के हाथ में है और गृह मंत्री होने के नाते Amit Shah की जिम्मेदारी बनती है, इसीलिए साफ तौर पर आम आदमी पार्टी इस्तीफे की मांग कर रही है। कैमरा पर्सन अजीत चाको के साथ अंजलि सिंह, एबीपी न्यूज, दिल्ली।
मैं शेखर कपूर लेके आ रहा हूँ।
प्रधानमंत्री सीरीज टू शनिवार रात दस बजे।